Hello everyone, welcome to biologism academy. Students, आज मैं आज आपके लिए लेकर के आया हूँ One Shot Video living world का, neet की टिप्स के साथ में। जितने भी क्वेश्चंस हैं, जहाँ जहाँ से क्वेश्चन उठते हैं, वो सारी जानकारी, कितने साइंटिस्ट ने इसमें टेक पार्ट किया है इस पूरे सिस्टम को बनाने के लिए, taxonomy में, biological classification में किसका किसका योगदान रहा, किसके किसने किसने टेक पार्ट किया, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। ओके, चलिए शुरू करते हैं। ओके, जैसा आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, Chapter 1 One Shot living world biologism academy. तो स्टूडेंट्स आइए शुरू करते हैं। जल्दी जल्दी इसमें हम लोग सारी बातें समझने की कोशिश करेंगे। पहली स्लाइड आपके लिए ये रही, what is life and living, दोनों बातें मैंने इंक्लूड कर दी हैं इसमें कि क्या है ज़िंदगी, क्या है और लिविंग किसको बोलते हैं आप। Life is a unique complex organisation of molecules that express itself through the chemical reaction which lead to growth. ये इंपॉर्टेंट टर्म आ गया बेटा आपके लिए यहाँ पे, which lead to growth and development, responsiveness, adaptation and reproduction. इतनी चीज़ें होना चाहिए, जिस किसी के भी अंदर इतनी चीज़ें हैं वो लिविंग कंसीडर किया जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा कि एनसीईआरटी क्या कह रही है इसके बारे में, तो ये चीज़ पता होनी चाहिए। Growth, development, responsiveness, adaptation and reproduction, यही चीज़ें ज़िंदगी को बनाती हैं, यही ज़िंदगी है। Life is a unique complex organisation, okay, of molecule that express itself through the chemical reaction, जिसके अंदर ये सारी मेटाबॉलिज्म चल रही है, सारी चीज़ें चल रही हैं, वो लिविंग कंसीडर किया जाएगा। कौन कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स आते हैं लिविंग के? सबसे पहले आ जाइए कैरेक्टरिस्टिक्स। नंबर 1 पे है आपका ग्रोथ, नंबर 2 पे है आपका रिप्रोडक्शन, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होना। दो को मैंने अलग से कलर चेंज किया है, वो उसका रीजन है, मैं आपको भी बताऊंगा। Ability to sense environment, metabolism, ability to self replicate, self organise body होना, इसमें से सारे ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो हमारे living world के हैं, यानी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के हैं। जितनी भी चीज़ें आएंगी इसमें living world में, वो ये सारी चीज़ें शो करेंगी। ओके, ग्रोथ सबसे नंबर 1 पे आता है। Characteristics, growth in mass and grow in number, दो हिस्सों में बढ़ना। ग्रो इन मास, ग्रोथ क्या है आपकी, दो हिस्सों में बढ़ेगी आप, ग्रोथ इन मास में है या फिर grow in numbers. Unicellular organisms grow in number by cell division and here the growth and reproduction mean the same. ये चीज याद रखिएगा कि कौन सी कंडीशन में रिप्रोडक्शन और ग्रोथ का एक ही मतलब निकलता है, तो आपके हैं यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। अच्छा क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो आपके सामने नीचे दिए गए paramecium, amoeba, bacteria, yeast and so on, बहुत सारे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो ये सारे बनते रहेंगे। ग्रोथ और रिप्रोडक्शन यहाँ पे एक ही मतलब शो कर रहा है बच्चों, ठीक है। सेल डिवीजन जरूर हो रहा है, लेकिन यहाँ पे ग्रोथ भी हो रही है, रिप्रोडक्शन भी हो रहा है, तो यहाँ पे मतलब एक ही हो गया, ठीक है। दूसरा, in higher animals plant grow taken as increase in body mass, growth from inside. Higher animals या प्लांट की अगर बात कर ली जाए तो उसमें ग्रोथ जो होती है वो इनसाइड होती है, अंदर से बढ़ती हुई है लगातार, ठीक है। एक होते दो तरीके हैं आपके पास में, टू टाइप्स हैं, इनडिटर्मिनेट ग्रोथ यानी अनलिमिटेड लगातार होते रहना, और एक होती है determinate growth, limited but cell division occurs due to replace the lost cell. ये हमारा करेक्टरिस्टिक्स है, चौथा वाला, लास्ट वाला, ये दिस वन डिटर्मिनेट ग्रोथ हमारी होती है भैया, ठीक है। इनडिटर्मिनेट अनलिमिटेड, थोड़ी थोड़ी चलती रहे, चीज बढ़ती चली जाए, ठीक है। आगे आइए, growth is not defining property of living organisms. Growth बिल्कुल से डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं है लिविंग ऑर्गेनिजम्स, क्योंकि ये एक्सेप्शन क्रिएट कर देती है, और जहां पे एक्सेप्शन क्रिएट हो जाएगा वो चीज डेफिनेशन से हट जाएगी, ठीक है। Non living objects also grow in body mass, क्योंकि तेज तेज चलना है, तेज तेज पढ़ना है, एकदम से रिवीजन हो जाए अपना पूरे चैप्टर का, ठीक है। नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स भी आपके बढ़ते हैं। अगर नीट में क्वेश्चन बनता है तो हो सकता बन जाए कि माउंटेन्स हैं, बाउल्डर्स हैं, सैंड माउंट्स, ये तीनों चीजें जो हैं ये ग्रो कर जाती हैं, ठीक है। Due to the accumulation of material on the surface is called accretion, ठीक है। ये एक बुक में मुझे क्वेश्चन मिल गया था कि व्हाट इज एक्रीशन, तो मैंने यहाँ पे डेफिनेशन इसकी डाल दी तक, ताकि आप कभी कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो एक्रीशन होता है एक्यूमुलेशन ऑफ मटेरियल, ये धीरे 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 इकट्ठा होता होते चले जाते हैं, ठीक है। फिर उसका बॉडी, इसका जो मास होता है धीरे से बढ़ जाएगा, इसीलिए यहाँ पे अब नॉन लिविंग ने भी अपनी ग्रोथ जो है वो शो कर दी, इसीलिए ग्रोथ आपका डिफाइनिंग प्रॉपर्टी अब नहीं रहा। लिविंग तो शो करते ही करते हैं, नॉन लिविंग भी शो करते हैं, रीजन इसका आपके सामने है। Okay, reproduction is not defining property of living organisms, reproduction भी हमारी डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक है। रीजन उसका ये है, रिप्रोडक्शन क्या है कि एक ऑर्गेनिजम्स का दो ऑर्गेनिजम्स में बढ़ जाना, दो हो जाना, ठीक है, चाहे वो असेक्सुअल मीन्स हो चाहे वो सेक्सुअल मीन्स के जरिए हो, लेकिन वो अपने स्पीशीज को लगातार बढ़ाते रहे, ठीक है। Reproduction is not defining property of living beings. अगर किसी को लिविंग बीइंग कंसीडर किया जा रहा है, अगर कोई, ठीक है, ऑर्गेनिज्म है रिप्रोड्यूस नहीं हो रहा तो क्या वो जिंदा नहीं है? ऑफ कोर्स वो जिंदा है, इसीलिए ये भी एक मसला है हमारे लिए, तो इसको अलग कर दिया गया है, ठीक है।
तो यहाँ पे रीजन है many organisms do not reproduce, infertile couple, mules and sterile workers. ये जितने भी हैं यहाँ पे ये चीज आ जाती है, ठीक है। इतनी चीजों में many organisms do not reproduce, infertile couple भी हैं, म्यूल्स भी हैं, स्टेराइल वर्कर भी है, ये रिप्रोड्यूस नहीं होते हैं, लेकिन ये क्या जिंदा नहीं है, इनके अंदर भी मेटाबॉलिज्म हो रही है, इनके अंदर भी ग्रोथ हो रही है। They are considered to be the living beings. Okay okay, it is clear. तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे, दिस वन मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म दो तरीके से है, इसके काइंड्स मैंने पहले ही बता दिए, एनाबॉलिज्म एंड कैटाबॉलिज्म। डेफिनेशन अभी क्लियर हो जाएगी, परेशान मत होइए। Anabolism synthesis of complex substance from the simpler one, NCERT के लाइन से, कहीं से मैंने इधर उधर नहीं लिया है, थोड़ा बहुत जो साइंटिस्ट लिए बस वो इधर उधर के लिए हैं। एनाबॉलिज्म का मतलब होता है सिंथेसिस ऑफ कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस, ठीक है, synthesis of complex substances. Catabolism का मतलब होता है इन्हीं कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस का ब्रेकडाउन हो जाना सिंपलर सब्सटेंस में। तो जिनके अंदर ये दोनों प्रोसेस चल रही हैं, एनाबॉलिज्म कैटाबॉलिज्म, तो वो लिविंग कंसीडर किया जाता है। ये डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है हमारी। ओके, आगे आ जाइए। Consciousness is defining property of living beings, ठीक है, उसको कंसीडर किया जाता है। All living organisms has the ability to sense their environment. अपने आसपास को, मुझे, हम लोग को, सबको, सारे एनिमल्स को ये एबिलिटी होती है हम लोग के अंदर कि हम लोग सब कुछ सेंस कर सकें, हम लोग महसूस कर सकें, ठीक है। Response and to the environmental stimuli, form of energy होता है, स्टिमुलाई जो होता है फॉर्म ऑफ एनर्जी, साउंड हो सकता है, लाइट हो सकता है, टेम्परेचर, कुछ भी जिसके लिए हम रिस्पॉन्स कर जाएं, ठीक है, वो पर्टिकुलर स्टिमुलाई है। Which could be the physical, chemical या बायोलॉजिकल, कोई भी हो सकता है बच्चों, ठीक है। All living organisms has the ability to sense their surroundings और एनवायरनमेंट, सबके अंदर है। अगर ये चीज है तो वो चीज कंसीडर की जाएगी परफेक्ट। ये डिफाइनिंग प्रॉपर्टी आता है लिविंग ऑर्गेनिजम्स की। We sense our environment through our sense organs. Human beings is the only organisms, ये इंपॉर्टेंट है नीट के लिए कि human beings is the only organisms who is aware of himself, has a self consciousness. अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसके अंदर सेल्फ कॉन्शियसनेस है, तो ह्यूमन बींग्स के अंदर हमें अपने अच्छे बुराई का पता होता है, है ना। Biodiversity, नेक्स्ट टॉपिक है अपना, क्या है इसमें? The term biodiversity was given by the Walter Rosen. याद रखिएगा ये टर्म किसने दिया था, हो सकता पूछ दें कभी कभी अगर बाहर गए सिलेबस से तो ये हो सकता पूछ दे कि हु कॉइन्ड द टर्म. यहाँ नहीं पूछा जाएगा, कभी कभी जीएस में भी पूछ देते हैं कि बायोडाइवर्सिटी का टर्म किसने दिया है। 1985 में वॉल्टर रोजन ने दिया था। व्हाट इज बायोडाइवर्सिटी है, क्या होता है डाइवर्सिटी, कि कितने तरीके के प्लांट और एनिमल दुनिया के ऊपर पाए जा रहे हैं, वो बायोडाइवर्सिटी है। Okay, the number and the type of organisms present on the earth, the number known species हमारे पास में कितनी है, ये चीज जरूर याद रख लीजिएगा। नीट का क्वेश्चन बना था एक बार ये, और एनसीईआरटी अपना ही बात मानती है, 1.7 से लेके 1.8 million. There is a large variety of living organisms like plants, insect, birds and other animals and microbes. बहुत सारे हैं हमारे पास में, इतने हैं कि अभी गिने भी नहीं गए हैं सारे, ठीक है। अमेजॉन रेन फॉरेस्ट पूरा बाकी भी है, कुछ ही हिस्सा हमने लोगों ने उसका डिस्कवर किया और हमारा ओशन भी बाकी है। तो ये होती बायोडाइवर्सिटी की कई तरीके के जानवरों का दुनिया के ऊपर पाया जाना, ठीक है। taxonomy, taxonomy वो चीज है जो ब्रांच बायोलॉजी की है, आइडेंटिफिकेशन करती है, नॉमेनक्लेचर नाम रखती है और क्लासिफाई कर देती है ऑर्गेनिजम्स को। Clear? The branch of biology that deals with the identification, nomenclature and classification of organisms. The term taxonomy सबसे पहले किसने दिया था? तो एपी डी कैंडोल, नाम याद रखिएगा ये वाला, इन्होंने सबसे पहले ये दिया था, ठीक है, दिस वन 1813 में। फादर ऑफ taxonomy हमारे कौन है? कैरोलस लीनियस हैं। फादर ऑफ इंडियन taxonomy कौन है? तो आपको मालूम होना चाहिए हेरमैन गिल्ड सेंटापाउ, ये स्पेनिश साइंटिस्ट हैं हमारे, जो कि स्पेन के थे, ठीक है। और बाद में यहाँ इंडिया पे आकर के इन्होंने काम किया, इंडिया में काफ़ी सारे प्लांट को स्टडी किया यहाँ पे, फ्लोरा, ठीक है, कहाँ का स्टडी किया था? खंडाला, मुंबई, ठीक है, वहाँ का महाराष्ट्र का और आपका वेस्टर्न घाट्स का स्टडी किया था, पूरी बुक्स इन्होंने लिखी हैं इसके ऊपर। तो ये इंडियन taxonomy के फादर बोले जाते हैं, याद रखिएगा चीज़। आइडेंटिफिकेशन क्या होती है बेसिकली, अगर पूछा जाए आपसे क्वेश्चन बनता है कि what is identification? It is the process of determining the correct name and place, जहां से उसका नाम लिया है आपने, ठीक है, करेक्ट नेम उसका देना और place in an organisms in a classification, ठीक है, classification में जहां पे वो सिच्यूट हो रहा है, अच्छे तरीके से लग पा रहा है, ठीक है। तो आइडेंटिफाई करा आपने उसको, सबसे पहले उसका नाम दिया, सबसे पहले उसके करेक्टराइजेशन किया, फिर आइडेंटिफाई किया कि हाँ भैया ये चीज़ें हैं, ये जानवर यहाँ का हो सकता है, ये फाइलम पोरीफेरा हो सकता है, ठीक है, आपका फाइलम एनेलिडा हो सकता है, कुछ भी व्हाट्स एंड सो ऑन, कुछ भी हो सकता है ना। तो आप आइडेंटिफाई करना इस चीज़ को, process of determining the correct naming and the place of organism in a classification system में।
नॉमेनक्लेचर क्या होता है? It is the process of standardize, ठीक है, naming of organisms, it ensures that organisms has only one name. ये बहुत, ठीक है, कॉम्प्लिकेट बन गया था साइंटिस्ट के लिए कि सबको एक नाम देना, ओनली वन नेम उसका हो। नॉमेनक्लेचर का मतलब ही यही होता है कि ऐसे स्टैंडर्ड नाम रख देना, ठीक है, जो सिर्फ एक ऑर्गेनिजम्स का एक ही नाम हो। जैसे मैंगीफेरा इंडिका जो है, ठीक है, वो एक है तो फिर पूरी दुनिया में उसको इसी के नाम से जाना जाए। जैसे पैंथेरा टिग्रिस, पैंथेरा टिग्रिस अगर है तो उसको पूरी दुनिया में इसी नाम से जाना जाए। टाइगर, हमारे यहाँ हम लोग के यहाँ शेर बोलते हैं, वाघ बोलते हैं ना। फॉर प्लांट्स, इसके लिए दो ब्रांच है हमारे पास में, international code for botanical nomenclature, international code of zoological nomenclature, ICBN, ICZN, दोनों को नाम याद रख लीजिएगा, ठीक है। ये पूछ दिया था एक बार नीट में कि वो बताइए कि आपकी कौन सी है, इंटरनेशनल कोड ICZN किसके लिए होती है, ICBN किसके लिए होती है। सिंपल सिंपल भी पूछ देते हैं कभी। What is classification? It is the process by which organisms group into the convenient categories based on easily observable characteristics. NCERT की लाइंस हैं, ठीक है, कि classification क्या है कि जानवरों को या किसी ऑर्गेनिजम्स को, ठीक है, ग्रुप में रखना, उनके आसानी से दिखने वाले जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनके अकॉर्डिंग आप मिलाते चले जाइए सारे कैरेक्टरिस्टिक्स को और उसको आप क्लासीफाई कर सकते हैं। Classification makes the study simple. अब ठीक है, किसी भी ऑर्गेनिजम्स की, किसी भी फाइलम की classification अगर नहीं होता तो हमारे लिए स्टडी बहुत मुश्किल हो गई होती है ना, अब आसान है हमारे लिए। This classification makes the study simple. Level of taxonomy, ठीक है, कौन से लेवल है taxonomy के? अल्फा taxonomy क्या होती है, बीटा taxonomy क्या है, गैमा taxonomy क्या हो सकता है आपसे थोड़ा बहुत वो लेवल में चले जाएं, तो लेवल अगर गए तो अपने पास में है। अल्फा taxonomy अगर कोई कर रहा है बंदा, ठीक है, तो इंक्लूड द स्पीशीज डिस्क्रिप्शन, उसमें सिर्फ स्पीशीज का डिस्क्रिप्शन होगा। Beta taxonomy include the identification of natural groups and biological class, पूरी क्लास को पढ़ रहा है वो। Gamma taxonomy include the study of evolutionary process, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये वाला, इसमें एवोल्यूशनरी प्रोसेस को स्टडी किया जा रहा है बच्चों, ठीक है, एंड पैटर्न्स गैमा taxonomy के जरिए हमें पता चलता है। क्लियर। Binomial nomenclature, अब बात आती है नेक्स्ट टॉपिक की अपने की। Binomial nomenclature, दो नाम देना, ठीक है, आपको पता है इसके फादर कौन है, कैरोलस लीनियस है, है ना। लेकिन scientific naming are based on the agreed principle and criteria, सारे नाम जो रखे गए हैं उनका एक क्राइटेरिया सेट है, उनका एक तरीका बनाया गया है। जॉन रे सबसे पहले साइंटिस्ट 1627 1705 तक was first to use the Latin, पहला इंसान था जिसने क्या यूज किया था, लैटिन For naming organisms and published the book Historia Plantarum. इन्होंने सबसे पहले अपनी बुक जो पब्लिश की थी वो थी हिस्टोरिया प्लांटेरम। फिर आते हैं कैरोलस लीनियस, यहाँ पे आइडिया यहीं से आया था। Develop the modern system of naming called the binomial nomenclature. इन्होंने आइडिया लिया, इन्होंने लैटिन नाम यूज कर लिए थे, ठीक है, लेकिन कैरोलस लीनियस ने इन चीज को बरकरार रखा, लगातार कंटिन्यू किया इस चीज को, और उन्होंने Binomial nomenclature दिया। उन्होंने कहा कि दो नाम होने चाहिए। He published his book Species Plantarum, नाम पता होना चाहिए आप लोगों को, 1753, tenth edition of his book Systema Naturae 1758 में। ओके, मिटा लेते हैं, साफ कर देते हैं ताकि आप लोगों को आसानी हो जाए दिखने में। Okay, Binomial nomenclature has a generic name, ये नॉर्मल सी बात हम लोग को पता होती है। जेनरिक नेम होता है जीनस और स्पेसिफिक एपिथेट होता है, यानी विशिष्ट, इसको अगर हिंदी टर्म में बोला जाए इसको विशिष्ट विश्लेषण बोला जाता है, ठीक है। याद रखिएगा कि किसी चीज को स्पेसिफाई कर देना, सिर्फ स्पेसिफिकली उसी का नाम होना, ठीक है। Generic name and specific name. Rules दिए गए, चार रूल्स हैं, चारों रूल्स एक बार नीट में पूछ दिए थे, उन्होंने थोड़ा थोड़ा उसमें चेंज कर दिया तो चूज कर दिया, चूज द इनकरेक्ट वन, इसमें से इनकरेक्ट चूज करिए, ठीक है। बहुत सारे दूसरे भी पेपर हैं उसमें भी ये है, केरला का होता था पहले, तो कई एक जगह से, ठीक है, स्टडी किए तो वहाँ से पता चला है कि हाँ ये अलग अलग कर देते हैं। नंबर वन पे क्या रहता है, biological names are generally in Latin में होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। रिटर्न इन इटैलिक्स, इटैलिक्स में लिखा हुआ होना चाहिए। दे आर लैटिनाइज्ड और derive from the Latin irrespective their origin, वो कहीं के भी हों लेकिन वो लैटिन में लाए जाएंगे। The first word in biological name represent the genus, दूसरा वाला में पता है कि वो क्या है, स्पीशीज, स्पेसिफिक एपिथेट को वो बताता है, यानी स्पीशीज को बताएगा। Both words in a biological name when hand written, जब आप उसे हाथ से लिखें तो उसको अंडरलाइन कर दें, ये नियम है। जब भी आप क्लास ट्वेल्थ में भी आएंगे, जब आप उसमें किसी भी, ठीक है, कॉपी हम लोग चेक करते हैं, हम लोग को पता है उसमें लिखा हुआ होता है कि अगर आप चाहें तो मार्क्स काट लें, हालांकि एग्जामिनर मोस्टली नहीं कट करते हैं, लेकिन अगर कोई फर्स्ट टाइम अगर कॉपी चेक कर रहा है, उसने रूल्स पढ़ लिए तो हो सकता है आपके मार्क्स डिटेक्ट कर दे, ठीक है। तो ऐसी गलती मत करिएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने लिखा लैक्टोबैसिलस, अब इसको आप अंडरलाइन जरूर कर दें, प्लीज अंडरलाइन कर दें, ठीक है, क्योंकि नियम है इनका लोगों का, और कट गया तो फिर फालतू नंबर कट जाते हैं अपने जरा सी मिस्टेक पे। अगर प्रिंट किया जा रहा है तो वो इटैलिक्स में होना चाहिए। Their Latin origin, the first word क्या होता है, जीनस को रिप्रेजेंट करता है हमारे, ठीक है, और दूसरा कैपिटल लेटर में होना चाहिए हमेशा फर्स्ट वर्ड का जो होता है, जैसे कि मैंगीफेरा, एम इसका कैपिटल होगा, इंडिका छोटा होगा हमेशा, ठीक है, लिखा हुआ है ना मैंगीफेरा इंडिका, दिस वन।
एक और चीज आती है, अगर साइंटिस्ट का नाम पता है या साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया है, जैसे मैंगीफेरा इंडिका लिन, ठीक है, ये करेक्ट नेम है इसका। ये एनसीईआरटी इसका नीट का क्वेश्चन बना था एक बार कि करेक्ट नेम जो है आप चूज करके बताइए, तो करेक्ट नेम वाकई में एनसीईआरटी में लिखा हुआ है मैंगीफेरा इंडिका लिन, ठीक है, तो एल I N N उसमें लीनियस ने इसको नाम रखा था, डिस्कवर किया था, तो उनके नाम से आता है, यही करेक्ट ऑप्शन था, ठीक है। सिस्टमेटिक्स, सिस्टमेटिक वो चीज़ें जिसको आप एकदम से सिलसिलेवार श्रेणीबद्ध जिसको बोल सकते हैं, बिल्कुल सलीके से, ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट पैटर्न में किसी चीज़ को, ठीक है, सिस्टम से लगा सकें। The word systematic derive from the Latin systema, इसका मतलब होता है सिस्टमेटिक अरेंजमेंट। लोग कहते हैं ना ये पूरा तुम्हारा जो अरेंजमेंट है सिस्टमेटिक नहीं है, इसको सिस्टमेटिक कर दो थोड़ा सा, तो सिस्टमेटिक अरेंजमेंट यहीं से है, ठीक है। Linnaeus use the Systema Naturae में उन्होंने यूज किया था टर्म द, ठीक है, title of his publication. The scope of systematic was later enlarge include, अब देखो यहां से स्कोप, ये यही नीट बन जाता है तुरंत। स्कोप जो होते हैं सिस्टमेटिक के क्या इंक्लूड करते हैं, देखो आइडेंटिफिकेशन करेंगे, ठीक है, नॉमेनक्लेचर करेंगे और classification करेंगे। ये चीज याद रख लीजिएगा आप लोग नीट के लिए खासतौर से कि सिस्टमेटिक के स्कोप क्या क्या इंक्लूड कर सकते हैं। अगर क्वेश्चन बनता है तो आइडेंटिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर, classification, तीन चीजें। Systematics takes into account evolutionary relationship between the organism systematic, इसको भी इंक्लूड करती है, हमारी एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को भी इंक्लूड करती है, ठीक है। biological classification में आप आते हैं, इसका दूसरा चैप्टर है, उसका भी वीडियो मैं बनाऊंगा जरूर, ठीक है। तो classification is the process by which anything is grouped into the convenient categories based on the some easily observable characters, जैसे कि प्लांट और एनिमल्स आपके। ये biological classification है। biological classification की बात करिए उन्होंने कि सारे जानवरों को या प्लांट हो या एनिमल्स हो, उनको इजीली ऑब्जर्वेबल ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक्स में आप इसको लगा दें। क्या ऑब्जेक्टिव होते हैं biological classification के, क्यों किया गया था, तो आपको पता होना चाहिए। To recognise and describe the basic classification, ठीक है, clear. To recognise and describe the basic unit of classification, पहला ऑब्जेक्टिव हुआ हमारा कि सारे जानवरों को डिस्क्राइब किया जाना चाहिए। Grouping the species into higher categories on the basis of their relationship, सारी स्पीशीज को उनके रिलेशनशिप के अकॉर्डिंग उसको पुटअप किया जाना चाहिए, है ना। तो ये चीज आपके ऑब्जेक्टिव बन गए classification के, ये ऑब्जेक्टिव्स हैं साइंटिस्ट ने जो लिए थे।
ओके, एडवांटेज क्या है classification के, ये अच्छा क्वेश्चन बनता है, अक्सर लोग पूछ भी देते हैं कि it reflects the diversity of living things. ठीक है, ये रिफ्लेक्ट कर देता है कि कितनी ज़्यादा डाइवर्सिटी पाई जा रही है दुनिया के अंदर। It provides an insight into origin of organisms and inter relationship among them. आपको जब classification पढ़ेंगे तो आपको इंटर रिलेशनशिप पता चल जाती है कि इस जानवर का इस वाले जानवर के साथ में क्या रिश्ता है। ठीक है, broad information about all organisms of group can be obtained just study the typical representative member of that group. किसी एक फाइलम के कैरेक्टरिस्टिक्स आप पढ़ लीजिए, आपने लगभग लगभग आपने उन फाइलम्स में जितने जानवर आ रहे हैं, जितने आपके एनिमल्स आ रहे हैं, आपने उनके बारे में पढ़ लिया है ना। यही एडवांटेज है हमारे classification का। It provides an idea of evolution of different types of species. ये आइडिया प्रोवाइड करती है हमें एवोल्यूशन का कि कहाँ से हमारा एवोल्यूशन हुआ है। ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज कैसे बन गई, पहले कौन था, फिर कौन है, फिर कौन हुआ, है ना। तो ये बेहतर चीज़ है, एडवांटेज ऑफ classification आपको पता होनी चाहिए। टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज आ गई आपकी। सबसे पहले classification is not only the single step. NCERT खुद कहता है कि classification भैया बहुत साल ले लिए, ठीक है, विटेकर ने लास्ट तक बनाया, उसमें भी थोड़ी सी गलती होगी लेकिन बाद में उसने सही किया। हायरार्की यूज करती है, ठीक है, श्रेणी एक यूज करती है, एक, एक पैटर्न यूज होता है हमारा। Steps in which the each step represent the rank और कैटेगरी, जिसमें हर एक स्टेप जो होती है वो रैंक और कैटेगरी डिसाइड करती है, जैसे class, order, genus, species and so on, है ना। Since the category is a part over of taxonomic arrangement it is called taxonomic category, क्योंकि ये taxonomy किसका पार्ट है आपका, टैक्सोनॉमिक अरेंजमेंट का है। किसकी हम लोग कर रहे हैं, एनिमल्स एंड प्लांट्स का कर रहे हैं, तो ये टैक्सोनॉमिक कैटेगरी बोला जाता है इसको। लिखा है ना, since the category is a part of overall taxonomic arrangement it is called the taxonomic category. जो आखिर में क्या बनाता है आपका, टैक्सोनॉमिक हायरार्की बना देता है, पूरा सिस्टम बना के खड़ा कर देता है ऐसा करके। और ये इसका श्रेय पूरा जाता है हमारे कैरोलस लीनियस को, है ना। टैक्सा क्या होता है, व्हाट रिप्रेजेंट टैक्सा, इसको समझना बहुत आसान होता है। टैक्सा जो होता है, किसी भी चीज को आप साइंटिफिक टर्म दे दें, ठीक है, the scientific term for these categories is taxa, ठीक है, किसी भी चीज को आप साइंटिफिक टर्म दे दें, ये लिखा हुआ है मैंने, ठीक है, हाईलाइट कर दे रहा हूं। ये डिफरेंट डिफरेंट होता है डिफरेंट डिफरेंट लेवल के ऊपर। जैसे कि each category referred as a unit of classification in fact represent rank is commonly termed as taxon. जिसमें classification में आपने डिवाइड कर रखा है, जिसमें जानवर को आप पूरे पूरे जानवर आपको दिखाई दे रहे हैं, अलग अलग तरीके से आपने उसको पुटअप करते चले गए हैं, ठीक है, वो सारे के सारे क्या कहलाते हैं, taxon.
ओके, जैसे कि dogs, cats, mammals, wheat, rice, plant और एनिमल आर कन्वीनियंट कैटेगराइज, इनको आसान हो जाएगा आप अगर इनको कैटेगराइज कर दें टू स्टडी द ऑर्गेनिजम्स। इन सबको कैटेगराइज कर दिया आपने, कैटेगराइज कर दिया आपने, आसानी से पढ़ लिया है, कैटेगराइज किया, नाम रखे आपने, टैक्सा क्रिएट कर दिया। एनिमल्स, मैमल्स, ठीक है, and dogs represent the taxa at the different level. जितने भी एनिमल्स हैं, ठीक है, देखो यहां से बात समझने वाली है, एनिमल्स भी आपका एक टैक्सा है, मैमल्स भी आपका एक टैक्सा है और डॉग्स भी आपका एक टैक्सा है, ठीक है। एनिमल्स के अंदर मैमल्स आते हैं और मैमल्स के अंदर डॉग्स आ जाते हैं, तो ये तीनों के तीनों अलग अलग लेवल पे अलग अलग टैक्सा रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। इतनी सी आसानी समझनी थी, अक्सर कंफ्यूज रहते हैं बच्चे कि साइंटिफिक टर्म अगर कोई चीज़ को प्रोवाइड किया जाए और उसकी आसानी से स्टडी की जाए, क्लासिफिकेशन में वो मदद कर दे, ठीक है। एनिमल्स समझ लो यहीं पर से, फिर से एनिमल्स आपका एक टैक्सा, उसके अंदर आ जाएंगे मैमल्स, वो भी एक टैक्सा है, उसके अंदर आ जाएंगे डॉग्स, वो भी एक टैक्सा है, और डॉग्स के अंदर बहुत सारे अल्सेशियन आ गया, ठीक है, पिटबुल आ गया, बहुत सारे, और ये भी एक टैक्सा बन गया, ठीक है। तो ये तरीका है, डिफरेंट लेवल्स हैं टैक्सा के। Basis of modern taxonomic study क्या है? Basis of modern taxonomic studies, external and internal structure लेना, द स्ट्रक्चर ऑफ सेल को स्टडी करना, development process and ecological information of organisms को उठा लेना। जब भी आप मॉडर्न taxonomic की स्टडी करेंगे आपको चार पॉइंट पता होने चाहिए, external and internal structure, the structure of cell पता होना चाहिए, डेवलपमेंट स्टेजेस पता होनी चाहिए जानवर की, और इकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन, कहाँ पे वो रह रहा है, कैसे रह रहा है, उसका बिहेवियर क्या है, ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। ये मॉडर्न टैक्सोनॉमिक स्टडीज में आएगा, ठीक है। प्रोसेस ऑफ taxonomy, अब ये क्वेश्चन बनता है नीट के लिए, क्या क्या आता है। सबसे पहले देखिए, बनता भी है और बना भी है। सबसे पहले आप एनसीईआरटी अपनी बात मानता है, सबसे पहले कैरेक्टराइजेशन करेंगे, फिर आइडेंटिफिकेशन करेंगे, फिर classification करेंगे, फिर उसका नाम रखेंगे। ये प्रोसेस है हमारे taxonomy की, तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रख लीजिएगा। ये बनी जाकर के हमारी पूरी टैक्सोनॉमिक हायरार्की जिसकी मैं अभी बात कर रहा था कि कैसे बनता है पूरा पैटर्न, एक पूरी श्रेणी, एक पूरी क्लास कैसे बन जाती है। सबसे पहले लोअर लेवल पे आ जाइए, ठीक है, आपका स्पीशीज दिख रहा है आपको, ये स्पीशीज, फिर जीनस, फिर फैमिली, फिर ऑर्डर, फिर क्लास, फिर फाइलम, फिर किंगडम एंड फिर डोमेन्स आ जाते हैं, ठीक है। तीन डोमेन बनाए गए हैं आपके लिए, वो बाद में डिस्कस हो जाएगा कभी, लेकिन फिर भी पता होना चाहिए आपको। Kingdom, phylum, classes, order, family, genus and species, ये टैक्सोनॉमिक हायरार्की बन गई। आप ऊपर पहुंचेंगे इस तरीके से, यूकैरिया, बैक्टीरिया और आर्किया। चलो बता देता हूँ, तीन डोमेन है आपके, यूकैरिया, ठीक है, बैक्टीरिया और आर्किया। बैक्टीरिया है तो वो बैक्टीरियल डोमेन उनका हो जाएगा, ठीक है, आर्की बैक्टीरिया है तो उनका आर्की, और यूकैरिया में आपके प्लांट और एनिमल दोनों ही आ जाएंगे फिर तो, है ना, जिनके अंदर यूकैरियोटिक सेल्स होती हैं, सिंपल सा।
ठीक है, ऊपर से नीचे जाओगे आप स्पेसिफिक जा रहे हो, लेकिन नीचे से ऊपर आओगे यानी किंगडम तक पहुंचोगे आप अनस्पेसिफिक हो गए, आपके पास कुछ ही ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक्स बचेंगे जिससे आप पता नहीं लगा सकते कि कोई चीज कहां से बिलोंग कर रहा है। आप सिर्फ इतना बताओगे किंगडम में कि ये प्लांट है और ये एनिमल है, दैट्स इट, है ना। सबसे छोटे से शुरुआत करते हैं हम लोग, स्पीशीज से पढ़ते हैं। Species is the smallest and lowest taxonomic category है। Species is a group of individual होता है, किसका? ह्यूमन बींग्स का हम लोग का एक पूरा ग्रुप है, group of individual with the similar morphology हम लोग की है, character with are able to breed among themselves, ये इंपॉर्टेंट है, जो ब्रीड कर सकें आपस में, बच्चे पैदा हो जाएं, वो स्पीशीज होगी। Among themselves and produce their own kind, जो अपनी जैसी संतति, ठीक है, अपनी जैसी प्रोजेनी प्रोड्यूस कर दे, ये स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स है और ये परफेक्ट डेफिनेशन स्पीशीज की है। अर्नस्ट मायर, ठीक है, नाम याद रखिएगा, define the species as follow, इसने सबसे ज्यादा स्पीशीज के ऊपर काम किया है। Group of interbreeding natural population that are reproductively isolated from other such a groups, ठीक है, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन होता है जब कोई एनिमल दूसरी स्पीशीज के साथ में रिप्रोडक्शन ना कर पाए, ठीक है, जैसे लॉयन कभी, ठीक है, टाइगर के साथ में रिप्रोड्यूस नहीं हो सकता, नेचुरली तो नहीं हो सकता, इन आईवीएफ किया जाए तो, तो अलग बात है, नेचुरल मैं बात कर रहा हूं, नेचुरली, ठीक है, तभी यहाँ पे टर्म दिया है अर्नस्ट मायर ने, नेचुरल पॉपुलेशन, ठीक है, that are reproductively isolated from other such a groups. Systematic and the origin of species 1942 में उसने ये बताया था अर्नस्ट मायर ने, ठीक है। तो स्पीशीज सबसे छोटी यूनिट होती है, ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल जो आपस में इंटरब्रीड होते हैं और एक जैसी प्रोजेनी प्रोड्यूस कर देते हैं। उसके बाद आता है जीनस, ठीक है, genus is a group of related species which has more characters in common in comparison to the species. इसमें आपको कैरेक्टर्स तो कॉमन मिलेंगे लेकिन थोड़े से कम हो जाएंगे स्पीशीज के मुकाबले। ये ग्रुप ऑफ रिलेटेड स्पीशीज होता है, ठीक है, इसमें सारी स्पीशीज इंक्लूड हो जाएंगी। जैसे कि we can say that genera are aggregates of closely related species. हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा जेनरा होता है वो क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज का होता है, ठीक है। लीनियस पॉपुलराइज्ड इट्स यूज 1753, सबसे पहले लीनियस ने स्पीशीज प्लांटेरम में, ठीक है, इसको बताया था। But the French botanist Joseph Pitton de Tournefort is considered the founder of modern concept of genera. ये चीज भी आप लोग एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए याद कर लीजिए, इनको फाउंडर बोला जाता है। इन्होंने बोला कि जेनरा रखो जिसके अंदर सारी स्पीशीज समा जाएं, है ना।
क्लियर? इतनी चीजें हैं। फ्रेंच बॉटनिस्ट ने बताया था कि जेनरा आप यूज करिए, मॉडर्न कॉन्सेप्ट ऑफ जेनरा इन्होंने ही दिया था उस टाइम पे, लीनियस ने फिर इसको यूज किया। फैमिली, फैमिली के अंदर, ठीक है, सारे रिलेटेड जेनरा आ जाते हैं, ठीक है। Family is a group of all related, closely related genera, ठीक है। ये जेनरा का पूरी फैमिली के अंदर क्या आ जाएंगे, सारे जीनस आ जाएंगे, with still less number of similarities compared to genus and species. Taxonomic term familia was first used French botanist Pierre Magnol ने दिया था, ये सबसे पहले इन्होंने यूज किया था बच्चों, ठीक है, ये याद रख लीजिए, इंपॉर्टेंट हिस्सा है भैया। पियर मैग्नोल ने सबसे पहले फैमिलिया, ठीक है, टर्म यूज कर लिया था। Fungal, algal, botanical nomenclature, the family names of plant, fungi and algae, ठीक है। इस फैमिली की अगर बात करी जाए तो हम लोग को पता होना चाहिए उसमें लगा होता है सफिक्स ACE, जैसे सोलेनेसी, ठीक है, क्या कहलाती है, सोलेनेसी, यूफेरबिएसी, ठीक है, अलग अलग फैमिली उसमें ACE लगा रहता है, लेकिन दो एक्सेप्शंस, दो एक्सेप्शंस हैं। कंपोजिटी, एक्सेप्शन से याद करने पड़ते हैं सबसे ज्यादा, तो कंपोजिटी और ग्रामिनी हैं प्लांट की स्पीशीज, लेकिन इसमें ACE नहीं लगा हुआ है, ये ठीक है नाम रख दिए गए तो वो चलते चले आए तो वो वही रखे हैं फिर, ठीक है। ACE लगा होता है, पीरे मैग्नोल है, इसमें इतने इंपॉर्टेंट टर्म है आपके लिए, और रिलेटेड जेनरा होता है तो पता ही होना चाहिए आपको कि इस स्पीशीज के अंदर क्या होता है, ठीक है, फैमिली के अंदर क्या क्या होता है। In zoological nomenclature, zoological nomenclature में family the names animal end with the IDE, botany में आपका ACE, zoology में आपका IDE, जैसे मुसिडी, ठीक है, ये, और होमिनिडी यानी ह्यूमन बींग्स की जो हम लोग की है, हम लोग की जो फैमिली है वो होमिनिडी है, ठीक है, ये इंसेक्टा की है आपकी, हाउस फ्लाई की है मुसिडी। तो ये चीज़ याद रखिएगा, नॉर्मल सी बात है, ताकि आपको आसानी हो जाए कि हाँ ये फैमिली की बात हो रही है, उसमें अगर लिख गया है कि होमिनिडी तो ये फैमिली है फिर, ठीक है, अगर उसमें लिखा है सोलेनेसी तो ये फैमिली है, ठीक है। Three different genera Solanum, Petunia, Datura are placed in a family, ये लिखा है आपका सोलेनेसी। अलग अलग जेनरा जो हैं, सोलेनम अलग है, पेटूनिया अलग है, दतूरा, लेकिन इनके थोड़े थोड़े इजीली ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक्स मैच कर रहे हैं, इसलिए इनको सोलेनेसी में रख दिया गया है। क्लियर? ऑर्डर क्या है? ऑर्डर के अंदर अब ठीक है, ये सबसे हायर कैटेगरी चला गया, it is assemblage of families. अभी असेंबलेज होता है किसका? फैमिलीज का, इसके अंदर सारी फैमिली समा जाती हैं। Few similar characteristics, the order as a distinct rank है, ठीक है, of biological classification was first introduced by German botanist Augustus Quirinus Rubinus. नाम याद रखिएगा, बड़ा अजीब सा है लेकिन याद रखिएगा, आप ऐसे याद रखिएगा ए क्यू रिबिनस, ठीक है, ए क्यू रिबिनस।
Clear? Plant family like the Convolvulaceae, Solanaceae are included, सारे की सारे दोनों, ये दोनों families Convolvulaceae, Solanaceae are included in the order polynomials. NEET का क्वेश्चन है ये कि पॉलिनोमियल्स में क्या इंक्लूड किया गया, कौन कौन सी फैमिलीज को इंक्लूड किया गया था, ठीक है। तो ये दो फैमिली जहां पे थी वहीं पे हमें टिक करना था, लेकिन वहां पे दो नहीं थी, ठीक है। अलग अलग तरीके से क्वेश्चन पूछ देते हैं, लेकिन आंसर आपका एनसीईआरटी में ही छुपा था, ठीक है। ओके, किसके ऊपर बेस्ड था ये पूरा, किसके ऊपर उन्होंने ये चीज उठाई थी कि भाई क्या चीज उठाएं, सोलोनेसी, कन्वोल्वुलेसी, ठीक है, जो है आपका एक अपने पॉलीमोनियल्स में हम लोग इसको ऐड कर दें, तो फ्लोरल कैरेक्टर्स उठाए थे सिर्फ उन्होंने, क्या उठाए, ये वाले फ्लोरल कैरेक्टर्स उठा लिए थे। ये चीज भी याद रखिएगा, हो सकता है नीट का क्वेश्चन बन जाए आपके लिए। पॉलिनोमियल्स का मैंने बता दिया कि सोलोनेसी और कॉन्वोलेसी दोनों थे, आपको इसमें टिक करना था, ये नीट में था। क्लास, ये और हायर कैटेगरी आ गई आपके, इंक्लूड्स द रिलेटेड ऑर्डर, इसके अंदर सारे ऑर्डर्स आ जाते हैं, आप सारे ऑर्डर आ जाएंगे क्लास के अंदर। फॉर एग्जांपल ऑर्डर प्राइमेटा, ये वाला comprises monkey, gorilla, gibbon in a class Mammalia, ठीक है। अब ममेलिया के साथ में इसको प्लेस्ड किया गया है, लेकिन एक और चीज नोट कर लीजिए आप, विद द अदर ऑर्डर, ठीक है, कार्निवोरा एक ऑर्डर अलग है, प्राइमेटा आपका ऑर्डर अलग है, ठीक है, प्राइमेटा ये अलग है, कार्निवोरा आपका ऑर्डर अलग है। That includes animal tiger, cat and dog, wolf and so on, जो भी आपके कार्निवोरा हैं उनको इंक्लूड करता है कार्निवोरा। लेकिन एक चीज कॉमन है, ये सारे के सारे मेमेलिया हैं, इसीलिए इनको एक ऑर्डर, एक क्लास में हटा करके रख दिया गया, जो सबसे लास्ट क्लास बनती है हमारी पूरे एनिमल किंगडम में, सबसे लास्ट किया जाता है आपका Mammalia, one of the most advance group. उसमें भी हम लोग भी आते हैं, ठीक है, हम लोग का भी जिक्र यहाँ पे होना चाहिए था, मैं भूल गया, करना चाहिए था। The class as a distinct rank, अब biological classification was first introduce, सबसे पहले किसने इंट्रोड्यूस किया था आपको, ठीक है, जोसेफ पिटन डी टॉर्नफोर्ट, इन्होंने ही इसको भी इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है, याद रखिएगा, इतने इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं ये, तो समझ में आ गया होगा आई थिंक क्लास आपका, ठीक है। प्राइमेटा, एक आपका ऑर्डर प्राइमेटा है, एक ऑर्डर आपका कार्निवोरा है। कार्निवोरा में सारे, ठीक है, आपके कार्निवोरस हैं, यानी जो गोश्त खाते हैं, फ्लेश खाते हैं। प्राइमेटा आपका सारे मंकी, गोरिल्ला, गिबन, ये सारे के सारे हैं, लेकिन ये दोनों अलग अलग हैं। टाइगर एक नहीं हो सकता, मंकी कभी एक नहीं हो सकता, लेकिन एक क्लास में रखा गया ममेलिया, ठीक है, मैमल्स हैं ये, ठीक है। फाइलम सबसे हाईएस्ट, सेकंड हाईएस्ट कैटेगरी है आपकी। क्लासेस कंप्राइज सब सारी की सारी क्या आती हैं इसके अंदर, ऑल क्लासेस आ जाती हैं इसके अंदर। It includes the all classes, animal like fishes, amphibians, reptiles, birds along with mammals. देखो है, Constitute the next higher category phylum बना देता है हमारा। ये सारी क्लासेस को ऐड कर रहा तो ये बहुत बड़ा टर्म होगा, जाहिर सी बात है। The term was first coined by, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, अर्नस्ट हैकल ने सबसे पहले ये टर्म दिया था, फाइलॉन से रेस या स्टॉक जिसको बोलता था वो, ठीक है, जाति, रिलेटेड फाइल, ट्राइब या क्लैन जिसको बोला जाता है, इसने ये बनाया था कि जो रिलेटेड हो, ठीक है। तो फाइलम के अंदर animals like fishes, amphibians, reptiles, birds along with mammals constitute the next higher category called the phylum. और फाइलम एक बार बता दें आपको, फाइलम तो आपका एनिमल्स में यूज होता है, डिवीजन आपका प्लांट में यूज होगा। तो ये फाइलम बना जा करके आपका वर्टिब्रेटा, ठीक है, नॉन वर्टिब्रेट्स और वर्टिब्रेट्स, ठीक है, ये बड़ा फाइलम हो गया ना। फिर आता है किंगडम। किंगडम पता है, सिंपल है ये कि इसके अंदर, ठीक है, ऑल फाइलम्स इंक्लूड होते हैं, various phyla included in the kingdom assigned to the highest category called the kingdom. Kingdom के बाद आता है डोमेन, जो बता चुका हूं मैं आपको, ठीक है, एनिमेलिया है, ठीक है, और आपका किंगडम प्लांट ही है, जिसके अंदर सारे प्लांट आ रहे हैं, distinct and comprises all the plants of various division, सारे, यानी आपके थैलोफाइटा, ठीक है, उसके बाद आता है ब्रायोफाइटा, फिर टेरिडोफाइटा, फिर जिम्नोस्पर्म, फिर एंजियोस्पर्म, तीनों पांचों आ जाते हैं आपके इसमें, सारे फाइलम्स आपके इसमें सारे इंक्लूड हो जाएंगे, ठीक है, पोरीफेरा, निमाटोडा, निमाटोडा से लेकर के ख़त्म हो जाएगा करके ममेलिया तक आप लोग, हम लोग चले आते हैं, सब कुछ इंक्लूड हो जाता है, ठीक है। टैक्सोनॉमिकल एड के ऊपर हम लोग आ गए, बहुत जल्दी चैप्टर हमने लोगों ने फिनिश कर लिया, मुझे लगा था कि एक घंटे के ऊपर जाएगा लेकिन नहीं जाएगा। Taxonomic aids are the tools for taxonomic study, क्योंकि जल्दी जल्दी पढ़ना है, जल्दी जल्दी वन शॉट रिवीजन होना है हम लोग का। फिर इसके ऊपर अलग से भी मैं वीडियो बना दूंगा आराम से समझाने वाला। टैक्सोनॉमिक एड्स क्या करते हैं, सबसे पहला टूल बताइए कि टैक्सोनॉमिकल एड्स क्या करते हैं। These are the tools हैं, ठीक है, मेथड्स हैं, टैक्सोनॉमिक स्टडी को बहुत आसान बनाते हैं। It is used for classification के लिए हम लोग यूज करते हैं। Of an organisms, information gathered is stored along with the specimens. These are also the fundamental studies and essential for training in systematic. अगर किसी को ट्रेनिंग दी जा रही है तो टैक्सोनॉमिकल एड हमारी बड़ी मदद करते हैं। Collection of actual specimen of plant या animal species is essential and the prime source of taxonomic study. ठीक है, एक चीज़ आपको बता दें, हम जब भी पढ़ाते हैं टैक्सोनॉमिक, या अगर हमारे पास सारे जानवर नहीं जितने होते हैं तो हम क्लास में अपने बच्चों को दिखाने की कोशिश करते हैं, ठीक है, लेकिन हाँ स्टडी बड़ी आसान हो जाती है। अगर मैंने लाइकेन बताया है, ठीक है, और लाइकेन सामने है तो बच्चा उसको पूरी तरीके से ऑब्जर्व कर लेगा। अगर मैंने बोला है कि पोरीफेरा है, ठीक है, पोरीफेरा से निमेटोडा, ये अर्थवॉर्म, ये फ्रॉग, ये तो नॉर्मल जो वो चीज़ें जो नहीं देखी कभी हमने लोगों ने, सी एनिमोन, ठीक है, वगैरह वगैरह जो भी है, स्टार फिश, जेली फिश, अगर ये सामने होंगी तो हमारी स्टडी बड़ी आसान हो जाती है। मैंने खुद ऑब्जर्व किया ये चीज़ को, ठीक है। तो टैक्सोनॉमिक टैक्सोनॉमिकल एड हमारे काफ़ी मदद करते हैं, सभी में टूल्स हैं हमारे टैक्सोनॉमिक स्टडी के लिए।
सबसे पहले आती है आपकी हर्बेरियम, ठीक है। ये मुझे बड़ी पसंद है क्योंकि ये बहुत बनवाई गई मुझसे ट्वेल्थ में, बार बार सर बनवाते थे अलग अलग, ठीक है। ट्वेल्थ में बनाई, बीएससी में भी मैंने बहुत बनाई। Herbarium is store house of collected plant of specimen, जो ड्राइड होते हैं, नोट कर लीजिए, प्रेस्ड होते हैं और प्रिजर्व्ड होते हैं। अब देखिए नीचे क्या मेंशन किया बच्चों मैंने, ये रहा आपके लिए star, there we go, NEET 2020 ये क्वेश्चन पूछा गया, कंटेंट ऑफ हर्बेरियम पूछ दिया था, अभी बाद में बात करते हैं, पहले समझ लो। These sheets are arranged according to the universally accepted system of classification, यानी आपका Binomial nomenclature जो है उसके अकॉर्डिंग आपको इसको रखना है, classification सिस्टम विटेकर वाला, ठीक है। Herbaria also serve as a quick referral system होता है हमारा। अगर आपसे पूछा जाए कि क्विक रेफरल सिस्टम कौन सा है तो हर्बेरियम है, ठीक है। पूरी फाइल बनाई जाती है अलग अलग स्पीशीज की, अलग अलग, ठीक है, सब कुछ बनाया जाता है, सारे प्लांट इंक्लूड किए जाते हैं उसके अंदर। कंटेंट क्या होता है, डेट, ठीक है। ये नीट में पूछा था कि क्या क्या होता है, choose the correct one, choose the correct one में बड़े खेल होंगे आप लोगों के साथ आगे, ठीक है। प्लेस ऑफ कलेक्शन होता है, ठीक है, इंग्लिश नेम होता है, लोकल, बॉटनिकल और फैमिली और कलेक्टर्स का नाम होता है। इतनी चीजें आपको पता होनी चाहिए, इतनी चीजें होती हैं। मिटाल दो, ठीक है। Dried, pressed and preserve sheet. तो नीट में क्या पूछा गया था आपसे कि choose the correct one, date and place of collection, local name, इसमें क्या क्या सही है वो हमें टिक करना था कि हाँ ये होता है, ये होता है, ये होता है, ठीक है। इस तरीके से, जैसे कि एक तरीके से मैचिंग टाइप की करवाई उन्होंने, लेकिन हाँ पूछा पूछा जरूर। Botanical gardens क्या होते हैं हमारे लिए? स्पेशलाइज्ड गार्डन्स होते हैं जिसमें आपके लिविंग प्लांट को इंक्लूड किया जाता है। जाहिर सी बात है गार्डन्स है तो लिविंग होंगे, ठीक है। रेफरेंस के लिए plant species in the garden grown for identification purpose के लिए ये इंपॉर्टेंट है कि बॉटनिकल गार्डन किस लिए होते हैं, तो आइडेंटिफिकेशन पर्पस के लिए। क्या क्या डिस्क्रिप्शन होता है बॉटनिकल गार्डन के अंदर, ठीक है। तो each plant is labelled with the, आप ये नोट कर लो यहाँ पे, हो सकता है नीट 2023 24 25 का भी पूछ दें, बॉटनिकल और साइंटिफिक नेम होता है, ये चूज करने के लिए आ जाए आपके लिए, और फैमिली होती है बच्चों, ठीक है, डिवीजन डिवीजन कुछ नहीं, फैमिली होगी। बॉटनिकल उसका साइंटिफिक, जैसे मैंगीफेरा इंडिका लगा हुआ है बॉडी, ठीक है, तो उसमें फैमिली लिखी होगी उसकी पूरी अच्छी तरीके से, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हटा दो ये, द फेमस बॉटनिकल गार्डन आपके पता है आपको कहाँ है, कीव इंग्लैंड में है, ठीक है। Indian botanical garden Howrah India में है, एनबीआरआई हमारा लखनऊ में है। तीन फेमस, दो तो फेमस इंडिया के हैं, बहुत अच्छे गार्डन है ये। क्यू जो है वो इंग्लैंड में है, ठीक है। और क्यूब के अंदर जो classification सिस्टम है पता किसका है, ये बेंथम एंड हुकर को फॉलो करते हैं। ये नॉर्मल अपना जो, ठीक है, classification सिस्टम उसको फॉलो नहीं करते, बेंथम एंड हुकर को फॉलो करते हैं। नोट कर लीजिएगा इस वाले पॉइंट को मेरे।
Museums, museum have a collected collection of the preserve plant and animal specimens, ठीक है। कहाँ बनाए जाते हैं? प्रिजर्वेशन किया जाता है इनका, स्पेसिमेंस आर प्रिजर्व्ड, ठीक है, इन अ कंटेनर और द जार प्रिजर्वेटिव फॉर्मालिन सॉल्यूशन में होते हैं, ये चीज़ याद रखिएगा, फॉर्मल्डिहाइड प्लस वाटर होता है। Plants and animal specimens are preserved as a dry specimens, insect are preserved, ये इंपॉर्टेंट है, इंसेक्टा वाला जो है ये इंपॉर्टेंट है। कलेक्ट किया जाता है, किल किया जाता है और फिर उसकी पिनिंग कर दी जाती है, ये इंसेक्ट का है। लार्जर एनिमल्स जैसे कि आपके बर्ड्स हो गए, मैमल्स हो गए, इनको स्टफ्ड किया जाता है, प्रिजर्व कर लिया जाता है, ठीक है। सब कुछ निकाल लिया गया, फिर इनको वैसे ही बनाने की कोशिश करी गई, अंदर सब कुछ मसाला वसाला लगा करके तैयार कर दिया गया ताकि लंबे समय तक ये वैसे के वैसे ही दिखाए देखे जा सकें, ठीक है। तो Museums में आपके प्रिजर्व प्लांट होते हैं, ये, ये किसके ऊपर जोर दे रहा है, देखो प्रिजर्व्ड के ऊपर, ठीक है। और प्रिजर्वेशन कैसे किया जाता है तो आपको पता होना चाहिए, फॉर्मालिन में किया जाता है भैया, ठीक है। Zoological parks, यहाँ पे सारे जानवर रखे जाते हैं, उनको नेचुरल हैबिटेट में रखा जाता है, ठीक है, ह्यूमन केयर में रखा जाता है। दूसरी चीज़ ये है कि ह्यूमन केयर में आ रहे हैं, किसमें आ रहे हैं, ह्यूमन केयर, ये वाला पॉइंट। फूड हैबिट्स और बिहेवियर को उनके स्टडी करते हैं। All animals in a zoo are provided as far as possible the condition similar to their natural habitat, ठीक है। उनकी कैसी कंडीशन प्रोवाइड करते हैं हम लोग, नेचुरल हैबिटेट। कीज, ये बड़ा बच्चे कंफ्यूज रहते हैं हमारे कि कीज कैसे काम करती हैं, कीज क्या होती हैं। देखो अब आज, आज समझ जाओगे आज। Keys used for the identification of plants, ठीक है, and animal based on similarities and dissimilarities के ऊपर। The most common type of key is dichotomous key, ये नोट कर लो इसको, ये डाइकोटोमस की जो होती है दो हिस्सों को जो इंक्लूड करती है। The keys are based on the contrasting character generally in a pair, couplet होता है, ठीक है। Each statement is known as lead. Keys are required for taxonomic category, family, genus और स्पीशीज को आइडेंटिफिकेशन के लिए। ये इंपॉर्टेंट है, ये वाला हिस्सा लाइन इंपॉर्टेंट है, कपलेट और लीड इंपॉर्टेंट है। फैमिली, जीनस और स्पीशीज, ठीक है, को आइडेंटिफिकेशन के लिए। और एक और क्वेश्चन बनता है आपके लिए, keys are generally analytical in nature, ठीक है। अब देखो इधर, पहला देखो लाइन देखो इधर वाली, ये वाली, ये देखो, flowers cream coloured fruiting calyx enclosing berry, ये एक लाइन लिख दी इन्होंने कि इससे इन्होंने मैच करना है। फ्लावर्स दूसरा वाला पॉइंट, व्हाइट वायलेट है, फ्रूटिंग है, कैलिक्स है, नॉट इनक्लोजिंग द ओवरी, ये दूसरा पॉइंट हो गया, ठीक है, ये दूसरा पॉइंट हो गया। अब ये डिसिमिलर हो गया, यहाँ पर से सिमिलरिटी और डिसिमिलरिटी के हिसाब से रखना है, अब समझ गए।
कोरेला कैसा है इसका? इसका कोरेला पहला सेंटेंस क्या कह रहा है, लीड क्या कह रहा है आपसे, ठीक है, रोटेट है, फ्रूट अ बेरी है, ये सिमिलरिटी है कि नहीं है, ठीक है, एक सिमिलरिटी दिख रही है इसमें, देखो इसमें से फ्रूटिंग कैलिक्स दिख रहा है बस यहाँ पे, ये वाला इसमें नहीं दिख रहा। कोरोला फनल शेप्ड है, सल्वर, ठीक है, फॉर्म द फ्रूट कैप्सूल बना रहा है, बल्कि वो बेरी बना रहा है। Radical leaves present in a flower, racemes है, फ्रूट्स हैं विदाउट प्रिकल्स हैं, फ्रूट जो होते हैं विदाउट प्रिकल्स हैं, कांटे नहीं है वहां पे, ठीक है। रेडिकल लीव्स तो ये तो मैं मैच कर गया, ठीक है, नहीं मैच नहीं करा, एब्सेंट है नीचे देखो, फ्लावर सॉलिटरी अकेले होते हैं, फ्रूट्स विद प्रिकल्स, इसमें फ्रूट्स प्रिकल्स के साथ में ये डिसिमिलरिटी होगी, धतूरे की बात हो रही है वहां पे, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ चलती है हमारी, काम हो गया है ना। तो ये चीज़ याद रख लीजिएगा आप लोग, ऐसे ये काम होता है। स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए ताकि आपको आसानी हो जाए, ठीक है। सबसे कॉमन वाली याद रख लीजिएगा ये डाइकोटोमस, ये फ्लोरा, ठीक है, डॉक्यूमेंट होता है पूरा ऑल प्लांट स्पीशीज का, सारे प्लांट स्पीशीज है in a given geographic area. Kannauj की अगर मैं बात कर लूँ, मैं कन्नौज में रहता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे जितने भी स्पीशीज, ठीक है, हैं, उनका सारा एक फ्लोरा, एक डॉक्यूमेंट तैयार किया जाएगा कि भाई साहब इसमें ये ये स्पीशीज पाई जाती हैं। Flora consist of total number of plant species in an area in a given information about flowering season का होता है, उसमें नोट कर लो ये वाला पॉइंट। फ्लावरिंग सीजन है, फ्रूटिंग सीजन बताओगे आप उसमें, distribution of given geographical area यानी उसका हैबिटेट बताओगे। ये अच्छी चीज़ है। आपने किसी का फ्लोरा निकाल लिया, आपने पूरे एक पर्टिकुलर ज्योग्राफी का पता लगा लिया कि यहाँ पे यहाँ ये चीज़ें पाई जाती हैं। This provide the index of plant species in a particular area. Endemic species के बारे में हमें पता चल जाता है यहाँ पे कि यहाँ पे ये भी पता चलेगा ना कि ये पर्टिकुलर स्पीशीज सिर्फ यहीं पाई जाती है, और जो पर्टिकुलर स्पीशीज कहीं एक जगह पाई जाए, ठीक है, उसी को बोला जाता है एंडेमिक स्पीशीज। लोकल फ्लोरा होता है, रीजनल फ्लोरा होता है और कॉन्टिनेंटल फ्लोरा होता है, ठीक है। Monograph, monograph is a complete global account of taxon of any rank, ठीक है। मोनोग्राफ क्या बताया उन्होंने कि एक कंप्लीट ग्लोबल अकाउंट है, ग्लोबल अकाउंट टैक्सॉन का, सारे टैक्सॉन उसके अंदर आ रहे हो। एनी रैंक फैमिली हो सकती है, जीनस हो सकता है, स्पीशीज हो सकती है। आप यानी क्लास पे फैमिली की स्टडी करना तो पूरी फैमिली का मोनोग्राफ होगा। जीनस है तो सारे जीनस उसके अंदर होंगे, ठीक है, स्पीशीज है तो सारे स्पीशीज के बारे में आपने एक ग्लोबल अकाउंट बना लिया। This include the existing taxonomic knowledge, all relevant information about the group concern such as, आपको क्या क्या चीजें चाहिए रहती हैं मोनोटॉमी, मोनोग्राफ में, तो एनाटॉमी आपको पता होनी चाहिए, बायोकेमिस्ट्री पता होनी चाहिए, ठीक है, पेलिनोलॉजी पता होनी चाहिए, क्रोमोसोम्स पता होनी, नंबर एंड फाइलोजेनी पता होनी चाहिए, नंबर ऑफ यहाँ पे पॉलन ग्रेन्स की स्टडी ऑफ पॉलन ग्रेन्स, ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। फाइलोजेनी आपको पता है ना, ठीक है, इसका फॉसिल से सारा रिलेशन, रिलेशन निकलता है, फाइलोजेनी, फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, ठीक है।
याद रखिएगा इसको। फाइलोजेनी ये भी पता होनी चाहिए, एनाटॉमी, बायोकेमिस्ट्री, पैलिनोलॉजी, ठीक है, ये सारी चीज़ें, क्रोमोसोम्स का नंबर और फाइलोजेनी, ठीक है, आपका फॉसिलाइजेशन, फॉसिल्स से क्या रिलेशन निकल रहा, किस स्पीशीज कहाँ कहाँ पाई जा रही हैं, कब पाई गई थी, क्या ये कोई रिलेशन निकल रहा है, फॉसिल्स पाए गए हैं, इसके फाइलोजेनी के अंदर आएगा, ठीक है। तो मोनोग्राफ के अंदर पूरा ग्लोबल अकाउंट होता है किसी भी टैक्सॉन का, किसी भी एक टैक्सॉन का। कैटलॉग, कैटलॉग जो होता है books of libraries rich in botanical titles, ठीक है, बेहतरीन से कैटलॉग होते हैं, सब कुछ उसमें होता है बॉटनिकल, ठीक है, टाइटल्स के। They have a special value in taxonomic study. To refer a catalogue one should know full name of the author, exact title of the book and exact date of publication and particulars of edition. जैसे स्पीशीज प्लांटेरम आपको पढ़नी है तो पूरा कैटलॉग है फिर वो, ठीक है, सारी जानकारी आपको होनी चाहिए उस चीज़ की, ठीक है। कैटलॉग हम लोग नॉर्मली मांगते भी तो उसमें पूरी जानकारी मिल जाए आपको, एक बार में पूरी जानकारी मिल जाए। लोग बोलते हैं ना कि कैटलॉग दिखाइए ज़रा अपना, कहीं किसी पे जब हम लोग जाते हैं कहीं शॉप वॉप पे, कैटलॉग दिखाइए आप, तो उसमें पूरी डिटेल्ड जानकारी होती है ना, वही तो उसमें इसी तरीके से हमारी पूरी बॉटनी की पूरी किताब लिखी जाती होगी, ठीक है, तो उसकी डिटेल्ड जानकारी होती है। मैनुअल्स जो होते हैं are useful in providing information for identification of names of species found in an area. सारी स्पीशीज के नाम आपको पता चल जाए किसी भी एक एरिया में, तो वो मैनुअल्स के अंदर आएंगे। It is the handbook छोटी सी providing the complete compiled information particular area के that all the family, genera, species and keys are their identification. तो आपको सारी चीज़ें पता चल जाएंगी मैनुअल्स के जरिए। छोटे-छोटे तरीके हैं, ऐसे समझ लीजिए आप, किसके जरिए आपको taxonomy काफ़ी आसान हुई जा रही है। मैनुअल्स पढ़ लिया किसी ने, कैटलॉग पढ़ लिया, कोई हर्बेरियम के ऊपर चला गया, ठीक है, उसने उससे अंदाज़ा लगा लिया अपना, ठीक है, कैटलॉग में हो गया, कोई मोनोग्राफ पढ़ लिया, ठीक है, तो इसकी सारी डिटेल जानकारी ले ली उसने, ठीक है, फ्लोरा पढ़ लिया, फ्लोरा ज़्यादा बेहतर होता है क्योंकि पूरी तरीके से पढ़ लो, ठीक है, तो सारी जानकारी पता चल जाती है एक पर्टिकुलर हैबिटेट की, एक पर्टिकुलर रीजन की, ठीक है। तो सबके अपने अपने तरीके, जो जिसको सूटेबल लगता है बच्चों वो उसको पिकअप कर लेता है, ठीक है। ये ख़त्म होता है अपना चैप्टर the living world. कोई भी कंफ्यूजन ज़रा सी भी हो टॉपिक में तो मुझे ज़रूर कमेंट करके नीचे बता दीजिए कि सर ये वाला पॉइंट समझ में नहीं आ रहा, पूरी डिटेल जानकारी दूंगा, ठीक है। और अगर आप लोग जुड़ना चाहते हैं, कंटिन्यूसली क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, तो मैं चैनल अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, आप लोग उसको ज़रूर वहाँ से फॉलो कर लें और उसमें ज्वाइन कर लें, ठीक है। वहाँ से आपको नोट्स भी प्रोवाइड हो जाएंगे, आपको सारे डाउट भी क्लियर हो जाएंगे, उसमें मैं क्वेश्चन भी पूछता रहता हूँ लगातार, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ओके, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए और अच्छे से पढ़ते रहिए। Good bye.